ब्रश्चार को आरोप लागे पची बैकुंठ अर्याल मुख्य सची बाट निलम्बी धः उनी सहीत देश बरका 2.32 जना निजामती कर्मचारी निलम्बन मा परेका छन पच्छिलो पटक निलम्बन हुने कर्मचारी भने बैकुंठ अर्यालने हुन और याल हाल समन निलम्मन मा परने सबे बंद उपडल तहका कर्मचारी पने हुन सरकार ले हाल उनलाई योजना आयोग पुरियायको छा राष्टिययोजना आयोग मा राजपत्रांकित विशिष्ट स्रेणी को मुख्य सचीप सरह को विशेश पत्श्रीजना गरी अरियालाई सर्वागरी को हुँ अरियाल अदालत बाट निर्दोस ठहर भए अब योजना आयोग मा हाजिर हुनु परने छा तेसुत यह सगी द्यजार तिर्सटी साल मा ततकालीन मुख्य सचीप लोकमान स्युह कार किलाई पदबाट अटाईदा पनी योजना आयोग मैं मुख्य सचीप इस्तर को विशेश पद स्रीजाना गरेरा पदस्थापन गरिये को थियो अहिले अरियाल को हक्मा पनी तही प्रक्रिया अंगिकार गरिये को सा तरा अरियाल को दरबंदी योजना आयोग मा भय पनी अधालत बाटा क्लीन चीट नपायाशमन हाजिर हुना पावनी छाईनन बय कुंठ अरियाल जस्ता अरू 231 जाना नीजामती कर्मचारी निलम्मन मा छन जस्मा सबेबंदा बड़ी उपसचिब र सहसचिप छन केही सचिप पनी निलम्मन मा छन अधि कांक से कर्मचारी भ्रिष्टचार को आरोप मा निलम्मन मा परेका हुन संग्य मामिला तथा साम्मन्य प्रशाशन अंद्रगत का मात्री एगार जाना निलम्बिच्छन पाज जाना को भनी निलमन फुकवा भायकुछ तर शमग्रमा काज मा आयका सईत साम्मन्ने प्रशाषन मंद्राले अंतरगत का शर्तिस जाना कर्माचारी लाई मुद्दा लागेगो छा इमद्दे अधिकांग चा इस्ताने तोहका प्रमुख प्रशाषकिय अधिकरित हुन निलमन मा परेपनी उनिहरूले माशिक तलब को आधारकम भने पाई रहेका हुन्चन ग्रश्टचार आरोप लागेपची कर्माचारी निलमन मा परनू नियमित कानूनी प्रक्रिया हो तर निजामती सेवा के नेत्रित्तो गर्ने मुख्या सचिप जस्तोपद मा एक दुई मात्रे होईना धेरेवटा ब्रश्टचार अवियोग मा मुचिनू गम्भीर विशय हो टेरामस प्रकरण होस वा अंतो सुलक इस्टिकर वा नेपाल थेलिकमा भईको ब्रश्टचार मा मुख्या सचिप अर्याल विरुद्ध अवियोग लागेर मुद्दा दर्ता उनू तथा उनी निलमन मा परनू शम्मक्र निजामती सेवालाई लज्जित बनावने विशय हो झाल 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 झाल